हाई फेंस राजी शेयर्ट जैसे कि आप देख पारे होंगे आपको अपनी वीडियो स्क्रीण के ओपर दो फोन्स देखने को मिल रहे हैं एक है हमारे पास Poco F3 GT जिसके अंदर हम MIUI 12.5 का इन्हेंस्ट वर्शन यूज़ करें और राइट साइट पे है हमारे पास MI 11X जिसके अंदर हम MIUI 13 वर्शन यूज़ करें तो आज हम साइट बाइ साइट कंपारेजन करने वाले हैं कि MIUI 12.5 और MIUI 13 में आपको क्या-क्या अलग फीचर्स देखने को मिलते हैं दोनों ही फोन में जो है हम चैना का ही रोम यूज़ कर रहे हैं तो इससे यह ज़रूर हो जाएगा कि दोनों ही फोन में हमको अल्मोस्ट एक जिससे ही फीचर्स देखने को मिलेंगे मैं इसको India stable के साथ match नहीं कर दो इंडिया stable में आपको काफी सारे features missing देखने को मिलते हैं आज के इस वीडियो में हम इन दोनों ही phones का side by side comparison करने वाले हैं और मैं आपको उता हूंगा क्या-क्या features दोनों phones में अलगा आपको देखने को मिलते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरू कर देगा साथ ही साथ चैनल के support के लिए चैनल को subscribe करना मद भूलेगा तो चलिए आज के इस वीडियो को हम start करते हैं तो जैसे कि मैं आपको बताई चुका हूँ लेफ्ट साइट पर है हमारे पास Poco F3 GT जिसके अंदर हम MIUI 12.5 का enhance stable China version यूज़ कर रहे हैं और राइट साइट पर है हमारे पास MI 11X जिसके हम अंदर हम MIUI 13 का beta version यूज़ करें तो आप देख पा रहा हूँगे home screen का look जो है आपको कुछ इस तरीका यहां पर देखने मिलता है बट सरसे पहले हम lock screen के पर चलते हैं दोनों ही phones के ऊपर तो यह लिखें दोनों ही phones के lock screen जो है आपको mostly similar देखने मिलती है बट आप right side को swipe करते हैं दोनों ही phones के अंदर तो दोनों ही phones में आपको जो है एक अलग किसम पर layout यहां पर देखने मिलता है यहां पर आपको वही MI assistant wallet या torch या wallpaper kerosol के option देखने मिलते हैं बट यहां पर आपको थोड़े कुछ एक अलग UI के साथ जो है यह कुछ चीज़ें मिलती है इसमें चैनिकों मिलता है यहां पर रिमॉव का बटन नहीं मिलता है जब तक आप किसी एप को सेलेट नहीं करते हैं तो आपको उपर रिमूव या गुरूप करने का इनको यहां पर ऑप्शन मिल राता है उसी तरीक से में एक अलग तरीकी का ऑप्शन यहां पर देखने को मिलते हैं तो यह तो हो गया पहला चेंज आपको कि इसके अंदर कुछ प्रासिक विजर्स देखने को मिलते हैं और में आपको काफी बड़ी विजेट्स की लिस्ट मिल जाती है इसके ओपर आरडी में एक वीडियो बनाया है डिटेल वीडियो कौनपोन से विजेट्स मिलते हैं तो उसको जाकर आप एक बार जरूरूर चेक आउट करने तो यह आप देखने को मिलता है अब जो आपको यहां से हाइड कर सकते हैं उनको आप यहां से सेट अप कर सकते हैं यह चीज़ आपको मिल जाती है वही शोव मेमोरी स्टेटस और ब्लर एप प्रिव्यू आपको दोनों ही फोन में दोनों ही लॉंच में एक जैसी देखने को मिलतें तिर्फ लेबल हाइड करने का एक औप्शन आपको वहां पर प्रोवाइड किया गया है उसी तरीके से अगर आप दोनों ही फोन की एप व में अब बात करते हैं कंट्रोल सेंटर की तो आप देखने को मिलने वाला है उसका लुक जो है कुछ इस तरहीं का होने वाला है और मियूऑ 12.5 का कंट्रोल सेंटर को इनेबल नहीं किया गया है ज्योंकि स्टेबल वर्शन जो रिजीज किया जाएगा उसके अंदर इसको श आपको प्री लॉंज वर्जिन देखने को मिलना है तो उसके इंडिया में मुझे लगता नहीं कि ऐसे फीचर्स आपको बहिते हैं कि इंडिया के इंडिया केंदर काफी सारी किना को यह रिमूउव दिदेशे सापको काफी अच्छे मिल गयाते हैं एंड्योड और जो कि आपको इसके मुए 12.5 वरिजिन में देखने को नहीं मिले हैं आपको चेक आउट कर लेते हैं जिए डालर आपको दोनों ही फॉन से नहीं है आपके इवन जो सेटिंग्स पैनल है वह और दोनों ही फunds नीए ही देखने लिए आप सेम ल 그런데 फारे थे बस सिंपल सा कि आपको जोगो को चेंजD250 वैसे मैं आपको दिखा रहता हूँ दूर्णों के मूर स्क्षियंग सारे सारे आप्शन सापकू वहां पर देखने को बिल जाते हैं जो कि आपको में तो में प्सक्राइब की प्सक्राइब की एप की बात करें कि आपको हुडוח पर आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं तो यह चेंजेस्ट आपको security में देखने को मिले थीजिस्टाइइबूरों में एक जैसे ही उए और एक जैसे ही look आपको देखने को मिलता है जो कि MIUI 13 के अंदर recently introduced किया गया, यह फरका को जरूर यहां में आपके UI में आपको जरूर देखने को मिलेगा, अगर गैलरी की बात करें, दोनों ही फोन्स में मैं गैलरी एप को लांच कर देता हूं, आप देहें कि पुरा से चेंज आपको जरूर यहां पर देखने को मिलेग ओबराल देखा झातों, जाबाइद को चेंजर नहीं हैं, इस के इंदर आपको art का एक नेए filter दिया गया है, और कुछ और नए चीज़े दी आपको करें तो एक जैसा ही you are आपको यहाँ पे देखने को बिलती है गैम दोनो benefits प्रवाइट किया गया है उसमें आपको यहां पर कोई भी जाबा चेंज़ यहां पर देखने को नहीं भी लेंगे दोनों ही फोन में एक जैसा गेम टर्बो आपको देखने बिलता है चुकि आगे चलके आपको मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूं क्या उनके दोनों के सब्सक्राइब को च्छोटे मोटे चेंज से आप जरूर को सब्सक्राइब को जाते हैं तो कनेक्शिंट एंड शेरिम में प्लस बेटा के अंदर आपको जो है दोनों की फोन में अलगला फीचर टेकने को बिलते हैं अब देख पाएंगे इसके इनदर आपको हैंड ऑफ का नए फीचर इंट्रीउस किया गया है जो कि मी वाइज पैटिंग की डिवाइजेस में आपको देखने को नहीं मिले हैं यह दोनों ही फोन में इप्रूफ किया गया है कि काफी बेटर चेंजिस मिलेंगे आपको ऐसा कुछ नहीं है छोटे मोटे माइनर चेंज़ से आपको देखने को मिलते हैं अगर आप लाइबरी में जाए तो यहां पर आपको नए लाइव वालपर देखने को मिलें जो कि मॉल्टिन ग्लास इसके वडियो को आप अपने एंडूइट 4 में कैसे चेक आउट करें इसके अंदर आपको वही नॉर्मल वालपर देखने को बिलते हैं इसके नए लाइव नहीं किये गये हैं तो यह बात आपको धियान रखनी है कि आपको थोड़े यहां पर देखने को नहीं बिलेंगे similar आपको वही चीज़ें यहां पर देखने को मिल जाती है बट नोटिवेशन एफेक्ट में कुछ चेंजस यहां पर किये गए अब यहां पर देखेंगे आपको यहां पर एदिमेशन नेम शो करता है और 12.5 में Light Up Queen के नाम से शो करते हैं इसके अंदर आप जाते हैं तो यहां पर भी आपको चेंजिस देखने को मिलेंगे जैसे आप देख पारे होंगे इन सभी के आगे जैसे रिदम पल्स लिखा है तो इसमें इनके आगे पल्स ब्ल्यू, पल्स रेड, स्टार लाइट ऐसे कुछ ओप्शिस दिये गए हैं तो इसे नेम्स में यहां पर ज़रूर चेंजिस कियें बट फीचर्स जो है इस तरीके से काम करते हैं जो कि आपको MIUI 12.5 में देखने को मिलते हैं तो आलवेस ओन डिस्प्ले के अंदर कोई ज्यादा चेंजिस नहीं है सेम आपको वैसी फीचर्स मिलते हैं अगर डिस्प्ले में जाएं तो डिस्प्ले के अंदर भी आपको डिवाइस स्पैसिफिक को चेंजिस जरूर देखने को मिलते हैं आप उसके मत जाए होगा क्योंकि POCO F3 GT में आपको anti-flicker mode मिलता है आपको MI 11x के अंदर देखने को नहीं मिलता है रिफ्रेशेरेट के option दोनों ही स्पोंच में सेम ही देखने को मिलते हैं सेम यू आ आपको देखने को मिलता यह दिखे का बाट इपको ध्याटेंस inhibit yamoo फॉन्ट में पे ब्रह दिखने को यह ज leerने बट 13 में sound and touch के नाम से इसको introduce किया गया है तो इसके लिए sound and touch में आपको सारे के सारे option वो ही मिल जाते हैं सारे चीज़े as it is वो ही मिलती है पटागर आप देखें तो आपको haptic feedback का जो option है sound and vibration के panel में MIUI 12.5 के अंदर भी आगया है एक feedback को introduce किया गया है notification and control center में कोई changes नहीं है home screen में आपको दिखा चुका हूँ अगर आप ध्यान से देखें अब यहां पर आपको fingerprint face data and screen lock के नाम से एक नया option देखने को बिलता है बट 12.5 में आपको passport and security के नाम से देखने को बिलता है security tab में जाए तो आपको screen lock, shutdown, find device, SIM security, MIUI warning ये सारे चीज़ें देखने को मिलता है जो कि आपको security के app में भी देखने को मिलता है बट एक अलग से यहां पर option आपको MIUI 13 के अंदर ज़रूर provide किया गया है जो कि MIUI 12.5 में आपको देखने को नहीं मिलता है अगर दोनों ही phones के privacy के बात करें तो आप देखेंगे कुछ इस तरह कर look आपको देखने को मिलता है नॉर्मली वाइए, same है, as it is same आपको देखने को मिलता है same ही चीज़ें आपको देखने को मिलती है, कोई जाबा changes नहीं है, as it is वो ही है जो आपको देखने को मिली है यहाँ पर extra देखने को मिलते हैं, इसके अंदर कुछ कम tools आपको देखने को मिलते हैं, यह चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान पर रहने है कि यह फोड़ी बहुत changes आपको यहाँ पर privacy के अंदर यहाँ पर देखने को मिलते हैं बट अगर आप इसके बैटरी के टैप पे जाएं तो आप देखें कि जो MIUI 13 है उसके अंदर आपको बैटरी के हेल्थ है उसके बारे में आप पता चाहे देगा कि पूर है, normal है, good है, accident है और क्या temperature है और कितने बार चार्ज किया वो आपको इसके अंदर आपको बैटरी हेल्थ का जो option जो है देखने को नहीं मिलता है optimized charging, automatic tasks और scheduled power on-off दोनों ही phones में आपको यहाँ पर प्रोवाइड किये गा है जो कि एक तरीके से आपके phone को track कर गया कि को थर्ट पर्टी एप्लिकेशन या को आप इंस्टॉल करना चाहरे हैं वो आपके phone के लिए secure है कि नहीं है, तो security को लेके MIUI ठाटन के इंदर थोड़ी सी information आपको यहाँ पर ज़रूर देखने को मिले है और shoulder button जो है वो Poco F3 GT का feature है तो वो आपको इसमें देखने को नहीं मेलेगा तो वो इसको हम यहाँ पर अलग रखते हैं कुछ थोड़े से changes आपको यहाँ पर ज़रूर देखने को मिलेगा बाकि otherwise सारी चीज नहीं इसमें थोड़े साइड बार आपको थोड़ा ब्रॉड सा देखने को मिलता है इसमें थोड़ा सा आपको अलग UI के साथ देखने को मिलता है बाकि रेस्ट आप फीचर्स सेम है सेम लुड लुड मिल जाता है वाकि फीचर इसमें ठोड़ा सा तता लिल्द तोड़ा साब कलर्स मी में इा पर जए ज़रू ठेखने को मिलेगा इसमें ब्लू कलर में आपको बैलन्स ने से ग्रीर बाकि चीज़ें को Is海만 आपको फीचर्स मिल जाता है दौनोंग भूंस में वह सिर्फ एक साइड बार का option चेंज किया गया है, एक नए तरीका edge panel जो है आपको देखने को बिलेगा है, जिसको आपको किसी स्क्रीन पे एक्टिव कर सकते हैं, तो कुछ इस तरीकी का option जो है आपको settings पैनल में यहाँ पे देखने को बिलेगा है, rest of the all, सारे के सारी features same है, as it is गोई है, fonts में changes किये गए है, थोड़े से आपको UI में minor changes देखने को मिल चकते हैं, नए live offers, on-chamake label का option देखने को मिला है, control center आपको आगे चलके change देखने को मिलेगा, और बाकी rest of the features सारे के सारे आपको दोनों ही phones में same देखने हैं, तो बस आज का वीडियो इसी के अपर था कि, जो MIUI 12.5 और MIUI 13 ने, उसमें आपको क्या क्या जो है, differences देखने को मिलते हैं, जो कि आपको मैंने इस वीडियो में पता रही है, तो आपको क्या लगता है, जो नया version जो आगे चलके आपको देखने को मिलता है, वो आपकी expectation के ओपर ख़रा होत चैनल के support and motivation के लिए चैनल को subscribe करना मत, मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care, bye bye